आजकल बच्चों में वॉफल्स खाने का बहुत ही क्रेज़ है, क्योंकि ये दिखने में फैंसी भी लगता है, साथ में टेस्टी भी। लेकिन क्या आपको पता है कि इस वॉफल्स को बनाना कितना आसान है, कितने कम पैसे में आप इसे घर पे बना सकते हैं और साथ में वॉफल्स की जो मशीन है वो भी मैंने एकदम सस्ती वाली यूज़ की है। तो कम खर्च में सुपर टेस्टी वॉफल्स बनाए, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में।
तो चलिए आज की ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Waffle बनाने के लिए हम एक बर्तन में एक कप मैदा ले लेंगे। मैदे की जगह आप आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ चीनी। तो जितना आप आटा या मैदा ले उसका वन फोर्थ हिस्सा आपको चीनी लेना है। तो एक चौथाई कप मैंने पिसा हुआ चीनी डाला है। वन एट टी स्पून यानी दो चुटकी आपको खाने वाला सोडा या baking soda डालना है और एक चौथाई छोटा चम्मच आप इसमें baking powder डाल दें। ध्यान रहे सोडा या baking powder की क्वांटिटी एकदम मेज़र करके डालें, ज़्यादा नहीं डालें। दो बड़े चम्मच आप इसमें घी या फिर बटर का इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पे घी डाला है। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएगी हम इसमें दूध डालेंगे और इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप दूध डाल दिया है। दूध डालने के बाद इसे अच्छे से मिला देंगे। सारी चीज़ें आप एक साथ ही डाल के ऐसे मिक्स कर दें। इसे बनाते वक्त Ingredients की जो क्वांटिटी है वो आपको बहुत ही ध्यान से इस्तेमाल करनी है। तो जितना मैंने बताया उसी मात्रा में सारी चीज़ों को आप इसमें ऐड करें। तो ये हमारा बैटर बन के तैयार है। ये देखिए ऐसी वाली बैटर होनी चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली। तब हम चलते हैं Waffle बनाने के प्रोसेस में। तो बैटर को हमें रेस्ट करने के लिए नहीं रखना है, इसका Waffle हम तुरंत बनाएंगे। तो यहाँ पे बनाने के लिए मैंने ये waffle maker लिया है। ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया था, जो मुझे ट्रिपल नाइन में पड़ा था। इसके रिव्यूज़ अच्छे थे। आप किसी भी ब्रांड का waffle maker इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें वॉफल्स छोटे बनते हैं लेकिन बहुत ही क्यूट है ये। तो यहाँ पे इसे मैं प्लग इन कर देती हूँ। इसे हम पहले थर्टी सेकेंड के लिए प्रीहीट कर लेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही ऑन करेंगे ना, ये बटन जो है वो ग्रीन हो जाएगा। तो जैसे ये हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसे तेल या घी से ग्रीस कर लेंगे। वैसे तो ये नॉनस्टिक है, इसके ऊपर कुछ भी चिपकेगा नहीं, लेकिन तेल या घी से ग्रीस करने पे ना जब आप इस पर बैटर डालेंगे तो Waffle का जो कलर है वो एकदम सुनहरा आएगा। तो मैं इसकी वजह से इसे ग्रीस कर लेती हूँ। तो दोनों साइड पर आप इसे ऐसे ग्रीस कर लें। मैं Waffle मशीन का इस्तेमाल ऐसे करती हूँ, अगर आप पहले से इस्तेमाल करते हैं तो अपने हिसाब से इसे यूज़ करें। तो यहाँ पे जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाएगा ना, तब हम इसमें डाल देंगे बैटर। तो बैटर को इस्तेमाल करने से पहले एक बार अच्छे से फेंट लें। तो यहाँ पे बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, जैसे पैनकेक के लिए बनाते हैं वैसे ही थिकनेस हमें रखनी है। इससे ज़्यादा पतला या फिर इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। तब हम इस बैटर को इस Waffle मशीन में डाल देंगे। तो इसे डालना कैसे है, छोटा ये लैडल ले लें, ये देखिए, और उसके बाद सेंटर में हमें इस बैटर को डालना है। सेंटर में डालेंगे तो ये खुद ही चारों तरफ ऐसे स्प्रेड होने लगेगा। चारों तरफ नहीं डालें। बैटर डालते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमने इसमें सोडा, baking powder इस्तेमाल किया है। तो बैटर जो है जैसे पकना शुरू होगा ना वैसे फूलना शुरू होगा। तो अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में डाल देंगे तो ये मशीन के बाहर आ जाएगा। तो बैटर डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे। उसके बाद इसके ऊपर का जो ढक्कन है वो बंद करेंगे ताकि ये जो बेस है वो अच्छे से सेट हो जाए। ऐसा करने से बैटर जो है वो बाहर नहीं आता है। ये देखिए, अब हम इसे बंद कर देंगे और कम से कम एक मिनट पकने देंगे।
तो यहाँ पे ना आपको वेट करना है, बीच बीच में आप चाहिए तो ऐसे खोल के चेक कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई लॉक वॉक नहीं होता है। और सबसे ख़ास बात यह है कि कलर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर मशीन के ऊपर की हरी पत्ती बंद हो गई है लेकिन आपको Waffle का कलर जो चाहिए वो नहीं आया है, तो आप इसे थोड़ी देर और पका सकते हैं, कोई इसमें रेस्ट्रिक्शन या नियम नहीं है। तो मैं यहाँ पे बत्ती बंद होने के बाद भी ना इसे थोड़ी देर पकाती हूँ ताकि इसका जो कलर है वो मेरे हिसाब से आए, क्योंकि थोड़ा सा ऐसे ब्राउनिश आता है ना तो खाने में अच्छा लगता है और ऊपर की लेयर जो है वो ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है। तो ये हमारा Waffle जो है वो बन के तैयार है। जब आप इसे निकालेंगे तो ये थोड़ा सॉफ्ट रहेगा, लेकिन जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा वैसे ये क्रिस्पी हो जाएगा। अगर आप वॉफल्स को निकाल के किसी प्लेट की जगह वाइड रैक पे रखेंगे तो ये तुरंत ही क्रिस्पी होने लगेगा, क्योंकि हवा दोनों साइड से लगेगी ना तो स्टीम क्रिएट नहीं होगा, तो उससे ये सॉगी नहीं होंगे। तो ये हमारा एक Waffle जो है वो बन के तैयार हो गया है। सेम तरीके से हम बाकी के वॉफल्स को बना लेंगे। अगर आपके पास वाइड रैक नहीं है तो आप कटोरी या ग्लास के ऊपर भी इसे रख सकते हैं, देसी तरीका बता रही हूँ। तो यहाँ पे और एक Waffle मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने बैटर इतना ही डाला है और उसके बाद इसे अच्छे से स्प्रेड कर दें, थोड़ा सा पकने दें और उसके बाद इसे बंद कर दें। बत्ती बंद होने के बाद भी आप इसे पकाएं अगर इसको ज़्यादा क्रिस्पी करना है तो। तो यहाँ पे बैटर थोड़ा सा बाहर आ गया है, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, Waffle तो Waffle है ना, खाने में ये थोड़ा बनी जैसा हो गया है। तो शेप का आप टेंशन नहीं ले, घर पे बना रहे हैं, होममेड है, सस्ता है, तो क्यों शेप में जाना है ना। तो 1 cup मैदा में आप टोटल इस शेप के 8 वॉफल्स बना सकते हैं। तो अब हम चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। तो इन वॉफल्स को ना आप ऐसे भी खा सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं होती है कि इसके ऊपर आप सिरप डालें या फिर आइसक्रीम डालें। ये वॉफल्स ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। लेकिन जब हमने Waffle बनाया तो इसकी इज्जत तो करनी पड़ेगी ना, तो हम इसके ऊपर चॉकलेट सिरप डालेंगे या फिर चॉकलेट स्प्रेड जो आपको पसंद है। तो यहाँ पे ये चॉकलेट सिरप डाल दें, जितना आपको पसंद है या जितना बच्चों को पसंद है। बच्चों में ना वॉफल्स का बहुत ही क्रेज़ है आजकल और ये बहुत ही महंगे मिलते हैं। तो मैं क्या करती हूँ ना, बस ऐसे मैदा घोलती हूँ और बना के दे देती हूँ। तो यहाँ पे आप इसके ऊपर वनीला आइसक्रीम डाल सकते हैं। वनीला आइसक्रीम के साथ ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे सिरप डिज़ल कर दें। आप इसके ऊपर स्ट्रॉबेरीज कट करके रख सकते हैं, मिंट लीफ से गार्निश कर सकते हैं, सजावट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो है ना एकदम homemade Waffle, वो भी सस्ता एकदम टिकाऊ वाला। तो आप इस वॉफल्स की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।